कॉंग्रस के पूर्व अध्यक्ष और लोगसभा में नेता पृतिपक राहूल गान्धी ने तमिल्लाडू में हुए ट्रेन हाथसे को लेकर शनिवार को सरकार पर निशाना साधा उन्होंने कहा कि जवाब दे ही शीर स्तर से शुरू होती है अनेक हाथसों के बावजूद कोई सबक नहीं लिया गया उन्होंने ये सवाल भी किया कि आखिर कितने परिवारू के तबाह होने के बाद ये सरकार जागेगी राहुल गाधी ने सोचल मीडिया पर पोस्ट करती हुए लिखा मैसूर दर्भंगा ट्रेन दुरगटना भयावह बालासोर दुरगटना को प्रती बिम्बित करती है एक यात्री ट्रेन एक मालगाडी से टकरा गई अनेक दुरगटनाओं में कई लोगों की जान चले जाने के बावजूद कोई सबक नहीं लिया जाता जवाब देही सबसे उपर से शुरू होती है उन्होंने सवाल किया कि आखिर कितने परिवारों की तबाह होने के बाद ये सरकार जागेगी तमिलाडू के पोनेरी, कावरा, पेटटई, रेलवे स्टेशनों के बीच, चेनई, गुडूर, रेलखंड पर ट्रेन संख्या 12578 मैसूर दर्भंगा एक्सप्रेस की पीछे से एक मालगाडी से टकर हो गई इस हादसे में 19 लोग घायल होए है जानकारी की मताबिक जिस वक्त ये ट्रेन हादसे का शिकार होई उस वक्त इसकी स्पीड करीबे 75 किलोमेटर प्रतिः घंटा थी हादसे की जो मुख्या बजह सामनी आई है उसके मताबिक ये ट्रेन में लाइन में जाने की वजाय लूप लाइन में चली गई हादसे की बार ट्रेन के एक डिब्बे में आग भी लग गई जैसे ही हादसे की खबर मिली मौके पर राहत और बचाव का काम शुरू कर दिया गया दिल्ले में रेल मंतरी अश्विनी वैशनव खुद वार रूम में पहुंच गए और राहत और बचाव की निगरानी करने लगे उधर ता मिलाडू के मुख्य मंतरी एमके स्ट्यालिन ने घटना पर दुख जताया है रेलवे बोर्ड ने कहा है कि चेनई रेल डिविजन के पोनेरी कावरा पेट्टेई खंड में हुई एक्सप्रेस ट्रेन और मालगाडी के टक्कर में किसी यात्री की मौत होने की खबर नहीं है दक्षण रेलिवे ने एक प्रेस रिलीज में बताया कि LHB डिबो वाली ट्रेन संख्या 12578 में सुरू डिबरुगड दर्भंगा बागमती एक्सप्रेस को 11 अक्टूबर को रात 8 बच कर 27 मिनट पर तुरू वलूर जिले में पोनेरी स्टेशन पार करने के बाद आगे भढ़ने के लिए ग्रीन सिग्नल दिया गया था लेकिन काबरा पेट्टाई स्टेशन में प्रवेश करते समय ट्रेन के चालक दल को तेज जटका लगा और ट्रेन में लाइन में जाने की बजाए लूप लाइन में प्रवेश कर गई और वहां खड़ी मालगाडी से टकडा गई रेलवे ने बताया कि रेल मार्क के प्रभावित हिस्से में ट्रेनों के आवजा ही बंद कर दी गई रेलवे के कोशिच है कि जल से जल प्रभावित मार्ग पर रेल परिचालन को सामाने किया जाए